दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आप अपनी नॉइस की Smart Watch Me Apna Photo kaise लगा सकते हैं। ओके, तो अपना फोटो लगाने के लिए आपको करना क्या है, आपको अपना फोन ले लेना है और फोन में आपने अपनी वॉच को तो नॉइज फिट ऐप से ऑलरेडी कनेक्ट करके ही रखा होगा, तो आप अपने फोन में नॉइज फिट ऐप ओपन कर लीजिएगा directly. Okay, noise fit app open करते ही आपको जो है इस टाइप का इंटरफेस मिल जाएगा, सिंपल सा। आपको यहाँ पे नीचे एक ऑप्शन दिखाएगा माई डिवाइसेस का, आप माई डिवाइस का, आप इस पे क्लिक करिएगा। इस पे क्लिक करते ही आपको यहाँ पे ऊपर वॉच फेसेस का ऑप्शन दिखा देगा, तो आप इसी पे क्लिक कर लीजिएगा। इस पे जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपको इस टाइप का इंटरफेस मिलेगा। यहाँ पर आपको सबसे ऊपर ही कस्टम वॉच फेस का ऑप्शन दिखा रहा होगा, क्रिएट नाउ का ऑप्शन यहाँ पे लिखा, अ, मतलब आपको दिख रहा होगा, आप इस पे क्लिक कर दीजिएगा। इस पे क्लिक करते ही आपको अब कौन सी फोटो लगानी है, आप चाहें तो डायरेक्टली यहाँ पे कैमरे पे क्लिक करके और यहाँ पे फोटो खींच करके लगा सकते हैं। ठीक है, जैसे हम यहाँ पे आपको दिखाते हैं, यहाँ पे कैमरे पे क्लिक करेंगे, कैमरा खुल जाएगा, फोटो खींच करके लगा सकते हैं। या फिर अगर आपके में गैलरी में पड़ी है तो आपको क्या करना है, आपको गैलरी पे क्लिक करना है और यहाँ पे चूज कर लेना है गूगल फोटोज में पड़ी, मतलब कहाँ से आप वो फोटो सेलेक्ट करना चाहते हैं, जहां से भी सेलेक्ट करना हो आप उस पर क्लिक करिए। और उस पर क्लिक करने के बाद जो भी फोटो आपको वॉच में लगानी हो आप उस पर क्लिक कर दीजिएगा। ओके, जैसे यहाँ पे हमने एक फोटो पे क्लिक कर दिया। अब आपको क्या करना है, आपको ये टिक पे क्लिक करना है, ऊपर टिक का ऑप्शन दिखा रहा होगा, आप इस पे क्लिक कर दीजिएगा। जैसे ही आप उस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे इस टाइप से ऐड हो जाएगा। ठीक है, अब यहाँ पे अगर आप कस्टमाइज थोड़ा करना चाहते हो तो कर सकते हैं कि टाइम नीचे दिखाए या फिर टाइम ऊपर दिखाए या साइड में दिखाए। ठीक है, तो जो भी आपको लगाना है आप उस पर इस टाइप से मतलब इस टाइप से ले आइएगा बीच में सेंटर में, और मतलब इस टाइप से उसको सेलेक्ट कर लीजिएगा। ओके, और उसके बाद जो है आप यहाँ पर सिंपली ये इस पे क्लिक कर दीजिएगा अपडेट वॉच फेस पर। जैसे ही आप इस पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे दिखाएगा updating your watch face. Okay, और वॉच में भी आपको यहाँ पे इस टाइप से दिखाएगा ट्रांसफरिंग करके। ओके, जैसे ही ये यहाँ पे हंड्रेड परसेंट हो जाएगा तो जो भी फोटो आपने सेलेक्ट की होगी वो आपके वॉच में लग जाएगी। यहाँ पे देख सकते हैं आप हंड्रेड परसेंट पूरा होते ही ट्रांसफर दिखा दिया और यहाँ पे, अ, वॉच में जो फोटो हमने यहाँ पे सेलेक्ट की थी वो यहाँ पर लग गई। अगर वीडियो से हेल्प हुई हो तो वीडियो को कर दीजिए लाइक, चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब एंड बेल आइकन को प्रेस ऐसे ही और भी वीडियोज देखने के लिए।